Hello friends, welcome to our channel RB live classes. And आज का धमाकेदार topic का नाम है bodmas rule. इसको हम बहुत ही बारीकी से हम स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे और बिल्कुल बेसिक लेवल से सीखना स्टार्ट करेंगे। जैसे बोडमास, तो B O D A M S bodmas, B for bracket, bracket means कोष्टक, और कोष्टक होता है चार प्रकार के, रेखा कोष्टक, छोटा कोष्टक, मंझला कोष्टक, फिर बड़ा कोष्टक। इसको इंग्लिश में बोलेंगे लाइन ब्रैकेट, स्मॉल ब्रैकेट, कली ब्रैकेट और बिग ब्रैकेट। बिग ब्रैकेट को स्क्वायर ब्रैकेट भी बोला जाता है। O for of, of means का, का मीन्स गुना। देखिए जहां पे हमको ऑफ का साइन दिखाई पड़ेगा वहां पे हम मल्टीप्लाई के साइन नहीं लगाएंगे, डायरेक्टली मल्टीपल कर देंगे, ठीक है। D for divide, divide means भाग, M for multiple, multiple means गुना या मल्टीप्लाई या मल्टीपल दोनों बोल सकते हैं। A for add, add means जोड़, S for subtract, subtract means घटाओ। अब बाकी बात दिमाग से हटाओ और यही वाला रूल पूरे मैथमेटिक्स में लगाओ। तो चलिए दोस्तों अब इसे हम क्वेश्चन के माध्यम से सीखते हैं। चलिए दोस्तों अब हमने क्वेश्चन को लिख लिया है। इसमें सबसे पहले बी फॉर ब्रैकेट के काम होगा। ब्रैकेट में भी चार ब्रैकेट है, तो सबसे पहले रेखा ब्रैकेट का काम होगा, फिर दो नंबर पे छोटा के, फिर तीन नंबर पे मंझला कोष्टक के और फिर चार नंबर पे बड़ा कोष्टक के। तो देखिए इसमें हम ढूंढेंगे कि सबसे पहले रेखा ब्रैकेट कहाँ पे है, तो रेखा ब्रैकेट यहाँ पे है, तो बाकी को हम एज इट इज उतार देंगे, यानी कि सेम टू सेम रख देंगे और केवल इसको हम हल करेंगे। तो देखिए कैसे, जैसे सिक्स है तो सिक्स के सिक्स प्लस बड़ा कोष्टक दो प्लस आठ माइनस नाइन और उसके बाद फिर कली ब्रैकेट फोर मल्टीप्लाई टू, ठीक, माइनस थ्री प्लस उसके बाद टू मल्टीप्लाई फोर डिवाइड, यहाँ तक तो कर लिए। उसके बाद यहाँ इसको हल करना है हमको, टू टू को ऐड करेंगे तो कितना होगा, टू टू को ऐड करेंगे तो फोर होगा, तो यहाँ पे लिखेंगे फोर, ठीक है। अब देखिए क्या करना है कि रेखा कोष्टक का तो काम हो गया, अब हम सब उसके बाद करेंगे छोटा कोष्टक के काम। तो छोटा कोष्टक यहाँ पे है, इसके अंदर है two multiply four divide four, तो बाकी को हम एज इट इज रखेंगे, यानी कि सेम टू सेम रखेंगे और उसके बाद इसको हम हल करेंगे। तो एज इट इज पहले हम लिख लेते हैं six plus two plus eight minus nine, रेखा कोष्टक four multiply two minus three plus, देखिए अब यहाँ पे टू मल्टीप्लाई फोर और डिवाइड फोर है, दो साइन है, यानी कि मल्टीप्लाई भी है और डिवाइड भी है, डिवाइड भी है, तो इसमें से दोनों में से हम पहले किसको काम करेंगे, तो पहले डिवाइड का हम काम करेंगे, उसके बाद फिर मल्टीप्लाई के काम करेंगे। तो यहाँ पे है कि टू मल्टीप्लाई और पहले हम डिवाइड फोर वन जा फोर, यानी कि लिखेंगे यहाँ पे वन, ठीक है। अब देखिए अब इसमें भी अभी तो बाकी है, अभी टू वन जा टू भी मल्टीप्लाई करना बाकी है, तो हम बाकी को एज इट इज उतारेंगे, यानी कि सेम टू सेम रखेंगे। तो सिक्स प्लस Two plus eight minus nine, उसके बाद फिर रेखा कोष्टक four multiply two minus three plus, ठीक है। अब टू वन जा टू, तो यहाँ पे इसको हम टू लिख देंगे। छोटा कोष्टक हो गया खत्म। अब मंझला कोष्टक आता है। मंझला कोष्टक, मंझला कोष्टक में हम देखेंगे तो इसमें four multiply two minus three plus two है, ठीक है। तो अब इसके पहले वाला को एज इट इज रखेंगे, यानी कि सेम टू सेम रखेंगे, तो सिक्स, उसके बाद two plus eight minus nine, ठीक है। अब इसको एज इट इज रखेंगे तो फोर, देखिए यहाँ पे क्या है कि four multiply two minus three plus two. अब देखिए मान लिया जाए कि इसको मल्टीप्लाई करते हैं, फिर उसके बाद फिर इसको लिखना पड़ता है, फिर ऐड को करते हैं, फिर सब्ट्रैक्ट करते हैं, इसीलिए हम इसको डायरेक्ट यहाँ पे लिख लें, इसको हल कर लेते हैं, डायरेक्ट इसमें पुट कर देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे फोर मल्टीप्लाई टू है तो फोर टू ज़ा एट माइनस थ्री प्लस टू। अब क्या करेंगे, तो अब पहले हम ऐड करेंगे, ठीक है। तो एट माइनस फाइव, उसके बाद इसमें से जब एट में से फाइव को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो थ्री बचेगा, तो यहाँ पे हम थ्री को डायरेक्ट पुट कर लेंगे। उसके बाद है सिक्स प्लस इतना फोर एट माइनस नाइन। अब देखिए यहाँ पे नाइन और कली ब्रैकेट, उसके बाद फिर थ्री है, तो इस दोनों के बीच में कोई साइन नहीं है, तो कौन यहाँ पे तो कली ब्रैकेट है, इसलिए यहाँ पे मल्टीप्लाई के साइन छिपा हुआ है, ठीक है। यानी कि कोष्टक के पहले जब कोई साइन नहीं रहता है तो वहाँ पे मल्टीप्लाई के साइन छिपा हुआ रहता है, ये आपको पता है। सिक्स प्लस, अब देखिए इसमें क्या करना है, तो वही काम करेंगे, पहले यहाँ पे लिख लेंगे इसको कि two plus eight minus nine multiply three. अब देखिए पहले two plus eight minus nine three जा ट्वेंटी सेवन, तो ट्वेंटी सेवन हो गया। उसके बाद टू और यहाँ पे two plus eight minus twenty seven, तो इसको क्या करना है, पहले हम ऐड करेंगे उसके बाद फिर सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो यहाँ पे हो जाएगा टेन माइनस ट्वेंटी सेवन, उसके बाद सब्ट्रैक्ट करेंगे टेन में से ट्वेंटी सेवन को, तो यहाँ पे सेवेंटीन बच जाएगा माइनस में, माइनस सेवेंटीन, तो यहाँ पे लिखेंगे माइनस सेवेंटीन, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे कि दो साइन हो गया, तो सिक्स प्लस उसके बाद फिर माइनस सेवेंटीन, तो इसको सिंगल साइन बनाने के लिए तो प्लस माइनस जब मल्टीप्लाई में रहता है तो यहाँ पे हो जाएगा प्लस माइनस माइनस सेवेंटीन और यहाँ पे हो जाएगा माइनस इलेवन आंसर। देखिए इस ये वाला तो पूरा कंफर्म नहीं आया होगा, इसी प्रकार के एक और क्वेश्चन लेंगे तो पूरा आपका जो कंफ्यूजन है न, मतलब दूर हो जाएगा। तो चलिए एक और हम क्वेश्चन के माध्यम से इसको समझने की कोशिश करते हैं। हमने सेकंड क्वेश्चन को लिख लिया है, इसमें हमने ऑफ को और जो कोष्टक के बाहर रहे कोई अंक तो उसको कैसे हल करना है हम ये भी सीखेंगे। तो देखिए बी फॉर ब्रैकेट है, ब्रैकेट में सबसे पहले रेखा कोष्टक के काम करना है, तो रेखा कोष्टक यहाँ पे है, तो बाकी को हम एज इट इज रखेंगे, यानी जैसे है वैसे ही रखेंगे, केवल हम इसको हल करेंगे। तो देखिए कैसे टू और उसके बाद फिर फोर ऑफ है, तो ऑफ टू माइनस कली ब्रैकेट फोर प्लस उसके बाद फोर मल्टीप्लाई टू है, तो ये फोर टू ज़ा एट डिवाइड टू, प्लस एट, ठीक है। अगले में हम क्या करेंगे कि डिवाइड के काम करेंगे, क्योंकि रेखा कोष्टक के जब काम हो गया तो उसके बाद हम छोटा कोष्टक के काम करेंगे। तो छोटा कोष्टक यहाँ पे है तो बाकी को एज it is रखेंगे, सेम टू सेम रखेंगे। तो फोर ऑफ टू माइनस रेखा कोष्टक फोर प्लस और फोर टू जा एट, यानी कि टू फोर जा एट, तो यहाँ पे लिखेंगे फोर। अब हो गया यहाँ पे छोटा कोष्टक खत्म, तो छोटा कोष्टक खत्म हो गया। अब हम कली ब्रैकेट के काम करेंगे, यानी कि मंझला कोष्टक के काम करेंगे। तो मंझला कोष्टक में हमें केवल ऐड को करना है, तो टू और उसके बाद फोर ऑफ टू और उसके बाद फिर माइनस है, अब फोर फोर एट, इसको जब ऐड कर देंगे तो एट हो जाएगा। अब यहाँ पे हमारा जो, अब हमारा मंझला कोष्टक भी है तो ये खत्म हो गया। अब इसमें देखिए बड़ा कोष्टक हो गया, तो अब हम बड़ा कोष्टक के काम करेंगे। तो बड़ा कोष्टक में भी ऑफ का है, तो देखेंगे कि पहले ऑफ का काम होगा कि सब्ट्रैक्ट के काम होगा। तो पहले देखिए ऑफ यहाँ पे है और सब्ट्रैक्ट यहाँ पे है, तो हमारा पहले ऑफ का काम होगा, उसके बाद फिर सब्ट्रैक्ट का काम होगा। तो टू और उसके बाद फोर ऑफ, तो मल्टीप्लाई के साथ नहीं लिखना है, डायरेक्ट हमको मल्टीप्लाई करना है। तो फोर टू ज़ा एट माइनस टू प्लस एट। अब देखिए टू और उसके बाद फिर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो एट में से टू घटेगा कितना बचेगा, सिक्स बचेगा, उसके बाद प्लस एट। अभी दूसरे पहले वाले में हमने सीखा कि कोष्टक और कोई अंक के बीच कोई साइन नहीं रहे तो उसमें मल्टीप्लाई का साइन छिपा हुआ रहता है, तो यानी कि टू मल्टीप्लाई सिक्स प्लस एट, तो सिक्स टू जा ट्वेल्व प्लस एट। अब इसको जब हम ऐड करेंगे एट और, अ, ट्वेल्व को तो ट्वेंटी हो जाएगा।
अब दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आएगी, वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को कीजिएगा लाइक। अगर आप नए मेहमान हैं तो प्लीज़ चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। ये वीडियो आपको कैसी लगी ये कमेंट में बताइए। अगर अच्छा नहीं लगा होगा तो वीडियो को डिसलाइक भी कर सकते हैं और कमेंट में जरूर। इसके लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।